स्ट्रोक के पेशेंट को क्या डाइट लेना चाहिए और ऐसे कौन से बेस्ट फूट्स हैं जो फ्यूचर में हमारे स्ट्रोक को प्रिविंट करने में मदद कर सकते हैं आईए जानते हैं स्ट्रोक के हैं उनको अपनी डाइट में क्या लेना चाहिए हमें सबसे वहले इस बात का ध्यान रखना है कि हमें लो फाट डाइट लेनी है अगर हमारी डाइट में फाट कंटेंट ज्यादा होगा तो उससे हमारा स्ट्रोक का खत्रा बढ़ जाता है हमें हमें healthy fat चूज करना है जैसे कि olive oil, canola oil, mustard oil यह हम चूज कर सकते हैं bad fat हमें avoid करना है जैसे कि घी, butter, margarine इनको हमें avoid करना है 2. अपनी डाइट में प्रोटीन इंटेक बढ़ाना है जैसे कि हम एग वाइट, chicken breast, dairy products इनको हम add कर सकते हैं red meat, mutton हमें avoid करना है नमबर 3, हमें अपने डाइट में complex carbohydrates जादा एड़ करना है, जैसे कि multi-grain bread, रागी, जुआर, बाज्रा, ओटमील, इनको हम एड़ कर सकते हैं, हमें refined carbohydrates avoid करने हैं नमबर 4, हमें अपने डाइट में एक चीज का ध्यान रखना है, nuts and seeds हमें जादा एड़ करने हैं, because उसमें omega 3, omega 6 पाया जाता है, और stroke में बहुत बेनिफिशल हैं यह थे हमारे डाइट में हमें क्या ध्यान रखना है, stroke के patients को, आईए जानते हैं, अब यह से कौन से best foods हैं, जो हमारे stroke के patients के लिए beneficial हैं 1. हमें अपने डाइट में healthy fats करने हैं, जैसे कि olive oil, olive oil is very much beneficial for maintaining heart health and for the stroke patients 2. हमें hydration maintain करना है, 3. हमें अपने डाइट में healthy proteins करने हैं जैसे कि egg white, fish and dairy products 4. हमें herbs and spices add करने हैं, जो कि हमारे gut health को और immunity को maintain करने में मदद करता है आईए, अब जानते हैं, क्या avoid करना चाहिए 1. हमें smoking avoid करना चाहिए, stress, alcohol and अपना weight control करके रखना है तो यह कुछ points थे, जो हमें stroke के patients को धिहान रखना है, जो avoid करना है हमसे इस वीडियो में जुड़ने के लिए शुक्रिया, अगर आपके परिवार में कोई stroke का patient हो, तो आप उनसे वीडियो शेर कर सकते हैं अगर आपके stroke related कोई query है, तो आप comments box में share कर सकते हैं, thank you कंगे ज सकते हैं झाल झाल